हलो फ्रिंट्स आप देख रहे हैं आपका चैनल श्य बजर वितायुष और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं सिर्मा SGS Tech IPO के बारे में वैसे तो देखे अलरेडी एक पूर डीटेयल वीडियो आउट है लेकिन आज से क्योंकि IP open होता हुआ देखने को मिल रहा है तो काफी कमेंट आ रहे थे कि इसके अंदर आखिर करना क्या है अपलाय करें अवाइड करें किस प्रकार की कंपनी है कितना grey market चलता हुआ देखने क मिल रहा है कितना पैसा बनता हुआ देखने को मिलेगा यहां पर कितना आपको investment आता हुआ देखने को मिलेगा और आगे किस प्रकार से इस IPO के अंदर कोई रणीती बना है वो आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो दोस्तों वीडियो को पुरा देखिएगा अगर आप द देखने को सब्सक्रिप्शन होगा उसके ओपर भी वीडियो बना के बता दूँगा कि कितना सब्सक्रिप्शन आया और उससे क्या यहां पर पता चल रहा है IPO को रिलेटेड तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं सबसे बहुता आपको कंपनी के बारे में एक छोटा सा ब्रीफ देता हूँ यह जो कंपनी है यह इंजिनियरिंग और डिजाइनिंग कंपनी है जिनका में जो काम है वह EMS और OEMS का है तो इसका मतलब क्या होता है EMS दोस्तों Electronics Manufacturing Services है जो यह प्रोवाइड करती है और OEM से अरिजिनल एक्विपमेंट मनुफाक्चर है रही है कंपनी के प्रोड़क्ट पोड़फर्य में आपको देखने को मिलेगा PCBA है RFID प्रोड़क्ट से एलेक्ट्र मागनेटिक एलेक्ट्र मेकनिकल प्राट्स है मदर बोड्स मैमूरी प्रोड़क्ट जो DRM मॉड्यूल्स होत अब यहाँ पर definitely से मैंने कहा कि मैंना already super video बना रखा है पूरा but important कि कंपनी बढ़िया है इसमें कोई doubt नहीं इसी financials अगर आप देखेंगे तो काफी बढ़िया नजर आते growth oriented company नजर आती है जहां पर यहाँ पर company हर almost quarter में आपको बड़त दिखाती हुई देखने को मिल रही ह इसमें कोई doubt नहीं है कुछ basic information समढ़ लीजी IPO की तो याद रखेगा आज 12 अगस्त तो आज से IPO आपको open होता हुआ देखने को मिल रहे है 18 अगस्त तक open रहेगा क्योंकि याद रखेगा कल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Saturday Sunday है और Monday को 15th of August को भी देखी market holiday रहता है तो 13, 14, 15 इन दिन पर तो आप इस IPO के इंदर पैसा नहीं लगा पाएंगे याद रखेगा IPO विंडो जो रहेगी वो close रहेगी तो 12 के बाद आपको देखने को मिलेगा यह 16, 17, 18 चार दिन तक शायद तक IPO देखे पूरा almost open रहेगा 209 से 220 रुपे का price band आपको आता हुआ देखने जुटा आया है सबसे पहले आपको यह दिखा देता हूं तो दोस्तों सिर्मा SGS टेकनलोजी ने 252 करोड रुपे अपने anchor book से जुटा लिए अब याद रखे का anchor book होते क्या anchor book वो होती जो institution investors होते हैं जो बड़े-बड़े investors होते हैं वो पैसा लगाते हुए देखने को मिलत से वो समझ रहे हैं company के बारे में और 860 क्रोड की issue में से 252 क्रोड का issue अगर वो लेके जा रहे हैं इसका मतलब definitely उनके चरफ से तो एक big yes से इस IPO को लेकर इसमें बड़े-बड़े नाम आते हुए देखने को मिले कौन है Markie investors आपको देखने को मिलेगा NoMura यहां पर आपको द यहां पर पैसे लगाते हुए देखने को मिलें Mark investors का पैसा आता हुआ देखने को मिला है इस issue के अंदर total 252.04 क्रोड के लिए उनके तरफ से यहां पर लगाया है total 18 आंकर investors ने इस IPO के अंदर पैसा लगाया है जो company है वो finalize करा है जो allocation दिया जाएगा इनको 1.14 क्रोड equity shares का य आप अगर आप देखेंगे among the others कौन कौन से है ICICI Prudential, IDFC Mutual Fund, Tata Mutual Fund, IFL Special Opportunities Fund, BNP, Paribas, Arbitrates, Edelweiss और Aditya Billah Sun Life Insurance ने भी invest करा है सिर्मा के अंदर तो कह सकते हैं कि हाँ definitely अगर आप anchor portion देखेंगे तो बड़े बड़े नाम यहां पर आपको आते हुए देखने को मिले जिनकी से काफी अच्छा पैसा लगाया गया है और यह अपना आप में देखेंगे एक बेहत positive sign होता है कोई भी investors के लिए कि अगर आप किसी IP में लगा रहे और इसमें पहले anchor portion अच्छा वरता हुआ देखने को मिलता है तो वह एक first step होती है कि हाँ इस company में पैसा बन सकता है तो तो अब हमारे लिए कितना बचेगा तो देखें इसके लिए भी काफी range होती है कुछ QIB के लिए जाता है कुछ NIS के लिए जाता है कुछ retailers के लिए कुछ employees के लिए जाता है अब इसमें देखें company ने employees के लिए कोई भी अलग से quota नहीं रखा है तो यहाँ पर retailers QIB and NIS है अब क 95% NIS को 132 करोड के शेरें 21% और retailers को 49% के शेरें 308 करोड के तो इस परकार से कुछ है तो कह सकते हैं कि retailers के लिए almost 49% सबसादा portion रखा गया है then QIB then NIS और इस परकार से total 100% QIB then NIS में difference क्या होता है दोस्तो QIB तो आपको यहाँ पर investors जो देखने को मिलते हैं कि जो financial institutions होते है banks होते हैं FII होते है non-institution investors होते हैं दोस्तों जिनके जो bid होती है वो more than 2 lakh rupies की होती है जिनके भी बिट 2,00,00 से ज़ादा की होगी वो NIS category में fall करेंगे non-institution investors की category में fall करेंगे उनकी जो होती है 2,00,00 से 10,00,00 के बीच में राइट तो ये बात आप सबको समझ में आ गई कि कि कितना कितना पैसा आपको यहापे लगाता है हर एक category के लोग तो अब important question निकल के आता है कि क्या हमको इसमें apply करना है नहीं करना इसी green market कितनी है उससे पहले एक बार में आपको अभी तक का subscription का देखे data वाजाता हम तो अभी देखे 11 बच के 10 मिनिट हो रही है और 11 बच के 10 मिन तक retail investors की तरफ से 017 ताइम सब्सक्राइब कर दिया गया है बाकि किसी के तरफ से भी पैसा लगाया नहीं गया है तोटल अभी तक 0.08 टाइम से यहां पर आपको जो सब्सक्रिप्शन है वो होता हुआ देखने को मिल गया है तो डेफिनिटली ठीक टाक सब्सक्रिप्शन यहां पर आता हुआ देखने को मिल रहा है अब अगर बात करें इस IPO के gray market के बारे में तो दोस्तों इसके जो अभी gray market चल रही है वो करीबन 8 रुपे चल रही है जादा नहीं चल रही है बट मुझे देखिए इसमें कोई दिक्कत नहीं लगती है वो अपना बढ़ती जाएगी में इसला तो यह है कि definitely इस IPO के इंदर apply करें छोटे gains के लिए apply करें लेकिन apply करें मुझे लगता है कि यह company आपको थोड़ा बहुत पैसा कमा के देखके जाएगी कम से कम 10-15% की डिटरंस मैं एक्सपेक्टर के चल रहा हूँ कि यहाँ पर लगाते हुए अगर आप देखने को मिलेंगे तो मिल जाएगा 10-15% market का अगर इसी प्रगार से हाल रहता है और मुझे लगता है कि अगर market यहाँ से और बढ़ी है definitely returns जो हो बढ़िया हो जाएगे जादा valuation के आप से भी देखे company जो है वो सही देखती है 220 उर्प का price में अगर company लाती भी देखने को मिल रही है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं लगती कि हाँ यहाँ पर company की valuation खराब है तो definitely ऐसे companies के अंदर मुझे लगता है कि IPO के अंदर पैसा लगाया जा सकता है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और भी सारे updates आपको देता हुआ देखने को मिलेंगा जैसी आज first day का subscription निकल के आएगा तब भी आपको बताऊँगा कि कितना subscription आता हुआ देखने को मिला है तो चैनल से जुड़े रहिएगा चैनल को subscribe पर के रखेगा और notification bell को press करके रखेगा ताकि आपको सबसे पहले information मिल सके IPO के इस IPO के related तो friends इस वीडियो में इतना ही था thank you friends for watching this video